विश्व के सबसे विशाल लोक तंत्र भारत के राजदितिक पार्टियों के विश्टेशनी की इस खास पेसकस में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ महेश बहुगणा और आज करेंगे हम जिक्र किस तरीकी से मिलते हैं पार्टियों का धर्जा जहां तक मैं भारत की राजदितिक पार्टियों की बात करूं टोटल भारत में नेशनल पार्टियों आठ हैं और चवण हैं इस्टेट पार्टियों और अन्रिकागनाईज पार्टियों के दिमें बात करूं तो 2796 पार्टियों हैं यह तोटल यह दिमें राजदितिक 555 राजनितिक पार्टियां हैं जो की चुनाव लड़ती हैं जहां तक मैं भारत के सम्मिधान की बात करूं आर्टिकल 19 सब कुलोस 3 के अदिन कभी भी कोई भी बिरकुर fundamental right है हमारा ये कोई भी पार्टी बना सकता है और election commission of India देता है पार्टियों का दरजा और किस तरीक से ब बात करों लोगसबा का जब चुनाव होता है तो लोगसबा चुनाव की घोषना मानिया रास्तपती करते हैं और उसके बाद election commission of India conduct करता है और state party के दरजा के लिए जब लोगसबा का चुनाव होता है तो जो valid vote होती है यानि वैद votes, legal votes होती है उसका 8% vote यदि पार्टी को प 6% vote और साथ में 1 MP यदि जीत के आ जाता है तो party को state party का दरजा मिलता है तिसी condition 666% यानि 4 state में 6% vote प्लस 4 MP यदि कहीं से भी जीत के आ जाते हैं किसी भी state से तो party को state party का दरजा मिल जाता है जहां तक मैं बिधान सबाद चुनाओ की बात करूँ तो बिधान सबाद चुनाओ जो राजय में चुनाओ होते हैं उसकी घोषना मान्या गवर्नर करते हैं उसके बाद election commission of India vote को conduct करता है और जब party election लड़ती है तो जितनी vote पढ़ती है state में उसका 8% vote यदि पार्टी को तीसरे condition 3% of MLA जो state की जितनी seats होती है उसका 3% vote 3% MLA जी जीत किया जाते हैं तो भी party को state का दर्जा मिल जाता है तो इसलिए total और national party के दिए में बात करो national party बनने के लिए जब लोग सबाद का चुनाओ होता है तो 8% vote प्लस चार state से चार M.P. अलग-अलग state से चुन के आ जाते हैं तो भी national party का दर्जा मिल जाता है party को इसके अलावा लोग सबाद की जो जो seats है पारलिमेंट की यानि सांसत की 543 का 11 M.P. अलग-अलग तीन state से यदि चुन के आ जाते हैं यानि हर state जिस state का seat होती है उसका 2% तीन state से जीत के जी आ जाते हैं तो भी party को national party का दर्जा मिल जाता है चौतिक condition चार state से 66% भोट प्लस चार M.P. यानि सांसत जीत के आ जाते हैं तो party को भी national party का दर्जा मिल जाता है यह है condition यह है सर्थ election commission of India की national party